हेलो बच्चों, वेलकम टू GanitAnk। बच्चों, GanitAnk पर मैथमेटिक्स आपने मेरे साथ क्लास ट्वेल्थ, इंजीनियरिंग हर जगह पढ़ा है, बट अब हम और भी कई सारे सब्जेक्ट्स एक्सपर्ट्स के साथ, क्वालिटी के साथ लाए हैं ऑन GanitAnk ऐप। तो चलिए आज डिस्कस करते हैं एक सब्जेक्ट जो सबसे डिफिकल्ट लगता है इंजीनियरिंग में बच्चों को। सच में आपको पता नहीं होगा, लेकिन सबसे ज्यादा केटी, सबसे ज्यादा जो फेल होते हैं बच्चे या सबसे ज्यादा डर जो होता है बच्चों को, वो होता है इस सब्जेक्ट से जिसका नाम है Engineering Mechanics. और Engineering Mechanics के लिए मैं आपके साथ जोड़ रहा हूं बहुत ही बहुत ही शानदार टीचर जिन्होंने खुद ने एमटेक किया है, राइट, मैकेनिकल में एमटेक हुआ है। उसके अलावा ten plus years Pune University के टॉप कॉलेज जैसे कि डीवाई पाटिल अकुर्डी मेन कैंपस वहां पढ़ाया है। और उसके अलावा इंडस्ट्री भी एक्सपोजर काफी है, एंटरप्रेन्योरियल एक्सपोजर काफी है। तो एक बहुत बढ़िया पर्सनैलिटी जिनका नाम है राहुल सर, वो आपको Engineering Mechanics पढ़ाने वाले हैं, राइट। तो ये Engineering Mechanics का जो सब्जेक्ट है हमारे ऐप पर है। अब इसको, क्योंकि ये बच्चों को बहुत टफ लगता है, इसको हमने बहुत आराम आराम से कवर किया है। अगर आप देखोगे तो आपको दिखेगा उसमें कि बहुत छोटे छोटे वीडियोस, एक यूनिट हमने डाला है अभी ऑलरेडी, जो बच्चों ने ऑलरेडी ले लिया है वो देख रहे हैं, सीख रहे हैं, समझ रहे हैं। तो यहाँ पर हम लोग ने बहुत छोटे छोटे वीडियोस बहुत बेसिक से कराए हैं। और जैसे कोई वीडियो होता है उसके नीचे उसके नोट्स भी होते हैं, राहुल सर के खुद के हैंड रिटन नोट्स होते हैं यहाँ पे, राइट। तो ये नोट्स से आप बहुत कुछ समझ सकोगे और बहुत बेसिक से, बहुत बेसिक से, और तो बेसिक से अच्छे लेवल पर भी तो काफी वीडियोस, हर वीडियो के नीचे उसके नोट्स बहुत सिस्टमेटिक वे में आपके लिए ये लेक्चर्स लाए हैं। फिर उसके अलावा न्यूमेरिकल्स भी बड़े प्यारे प्यारे अच्छे अच्छे न्यूमेरिकल्स ढूंढ ढूंढ के यूनिवर्सिटी के एग्जाम से पूछे हुए न्यूमेरिकल्स आप देखिए और कितने इंटरेस्टिंग दिखने वाले न्यूमेरिकल्स यहाँ लाए हैं हमने, राइट। और जब ये न्यूमेरिकल्स को सॉल्व कराते हैं, क्योंकि बहुत बच्चों को डर लगता है, तो बहुत स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे करवाया है, step one, step two, simple simple तरीके से हमने ये करवाया है, ठीक है। तो बहुत मजा आएगा आपको राहुल सर के साथ मैकेनिक्स सब्जेक्ट पढ़ के, और सिस्टमेटिक वे में और पूरा चैप्टर कंप्लीट करना है तो यार कोई भी कितना भी डिफिकल्ट हो वो चीज आसान हो जाएगी, हो जाएगी ना। तो जानना है हमको भी कि Engineering Mechanics में होना क्या क्या है, जानना है हमें कि Engineering Mechanics में हम क्या क्या पढ़ेंगे, कितने यूनिट्स है। चलिए अब जानते हैं राहुल सर से। और बच्चों I am very very sure आप और राहुल सर दोनों मिलके अपने इस सब्जेक्ट के यूरेका मोमेंट्स को फाइंड आउट करोगे, बहुत एंजॉय करोगे। चलिए ओवर टू राहुल सर, देखते हैं क्या क्या है इस सब्जेक्ट में।
हेलो बच्चों, वेलकम टू GanitAnk। कैसे हैं आप सब लोग? अच्छे हैं ना? मस्त, सब बढ़िया, सही है। मस्त होना चाहिए, एकदम मस्त रहना चाहिए, तो क्या होता है जिंदगी थोड़ी मस्त चलती है अच्छे से, है ना। तो बच्चों मैं हूं राहुल सर और हम देखने वाले हैं एक नया कोर्स है आपके लिए, है ना। आपके लिए ऑब्वियसली Engineering Mechanics एक कोर्स है जिसके बारे में थोड़ा सा डर का माहौल पैदा किया जाता है हमेशा, कई लोग करते हैं, तो डर का माहौल पैदा करके आ, उन्हें कुछ ना कुछ अपने ऑब्जेक्टिव्स सॉल्व करने होते हैं या फिर कुछ अचीव करने होते हैं गोल्स, राइट। बट uh, मैं कहूँगा इसमें डरने वाली कोई बात नहीं है। अपन देखेंगे धीरे धीरे मैकेनिक्स क्या है, Engineering Mechanics, तो इसमें सिलेबस क्या है, क्या पढ़ने वाले हैं, ये सब कुछ अपन आज इस वाले लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं, राइट। तो हमेशा क्या होता है ना बच्चों, मैं बताना चाहता हूँ कि जब अपन नया कोई चीज़ पढ़ते हैं, ट्वेल्थ तक एलेवेंथ तक हमें बोला जाता था कि भाई हाँ ट्वेल्थ तक ही पढ़ाई करनी है, इसके बाद कोई पढ़ाई नहीं है। फिर आप जब Engineering में आ गए हो तो आप बोलेंगे कि नहीं बस ये दो चार सब्जेक्ट ही बहुत टफ है, इनको आप कर लो तो आगे सब <laughs> ईजी है, है ना। तो एग्जाम्स बच्चों अपने लाइफ में खत्म नहीं होती कभी, है ना। एग्जाम्स विल नेवर एंड, हमारा लाइफ खत्म हो जाता है बट सिलेबस बाकी रहता है ना। तो सारे एग्जाम्स अपन ले नहीं पाते, हमेशा कोई ना कोई कोई ना कोई एग्जाम रहता है। तो एग्जाम का डर लगने वाली कोई बात नहीं है, राइट। एग्जाम का डर लगना ही नहीं चाहिए, चाहे वो आपका एग्जाम स्कूल वाला हो, कॉलेज वाला हो या रियल लाइफ वाला हो। बस हमें सीखना क्या है, उस एग्जाम को फेस कैसे करना है। और अगर हम अच्छे से फेस कर पाए कोई भी चीज को तो हम बहुत अच्छे से रिजल्ट्स भी पाते हैं, राइट, चाहे वो एग्जाम में हो, रियल लाइफ में हो। तो अगर कोई आपको उसको अच्छे से इंट्रोड्यूस कर पाए या अच्छे से आपको रिवील कर पाए कि ये चीज क्या है जो आप पढ़ रहे हो, तो हम उसको बहुत अच्छे से डील करके, फेस करके उसको सक्सेसफुली कंप्लीट कर सकते हैं। यही अप्रोच होता है। ब्रेन में आपको पता है कि बिलियंस ऑफ सेल्स रहते हैं, न्यूरॉन्स रहते हैं। एक बार जब वो बनते हैं फिर नए नहीं बनते हैं, राइट। जब आप छोटे होते हो, जब हम छोटे होते हैं तो उस टाइम पे जो सेल्स बने हैं वही सेल्स आप हमारे लाइफ टाइम रहते हैं, नए ब्रेन सेल्स बनते नहीं है। तो हमारा नॉलेज कैसे बढ़ता है बच्चों? नए फैक्ट्स जब हमें रिवील होते हैं तो हमारे न्यूरॉन्स में कनेक्शंस हो जाते हैं, और वो जो कनेक्शंस बनते हैं वही है हमारा नया अंडरस्टैंडिंग, राइट। सो सिर्फ कनेक्शंस बनाने हैं और मैं रहूँगा आपको कनेक्ट करने के लिए मैकेनिक्स के साथ, राइट। आपके ब्रेन में ऑलरेडी न्यूरॉन्स है, ऑलरेडी कनेक्शंस बने हुए हैं, ऑलरेडी आपने बहुत सारा पढ़ा हुआ है इसके बारे में। ये सब्जेक्ट नया नहीं है बच्चों, बिल्कुल भी नया नहीं है। बहुत सारी चीजें आपने इसके बारे में पढ़ी है। तो मैं सिर्फ आपको कनेक्ट करने वाला हूँ, आपका जो एग्जिस्टिंग नॉलेज है उसको नई चीजें क्या है उसके साथ कनेक्ट करने वाला हूँ। तो it will be a very easy course for you, right. हम इसको बहुत अच्छे से इजी तरीके से पढ़ने वाले हैं। कोर्स क्या है हमारा बच्चों? Engineering mechanics. देखो बच्चों, इसी साल 2024 में पैटर्न और सिलेबस चेंज हुआ है Pune University के लिए, राइट। तो हम Pune University का सिलेबस यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं अभी, okay. SPPU Savitribai Phule Pune University syllabus 2024 new pattern, right, new pattern. तो इसमें कुछ चेंजेस भी आए हैं एनईपी को लेके, राइट। न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो है उसको लेके इसमें बहुत सारे चेंजेस किए हुए हैं, जिनको लेके हम ये कोर्स पढ़ेंगे, राइट। इनको इनकॉर्पोरेट करके, नए चेंजेस इनकॉर्पोरेट करके। तो क्या है चेंजेस, क्या है सिलेबस, चलो डिस्कस ही कर लेते हैं ना, ताकि आपके न्यूरॉन्स कनेक्शंस हो जाए नए फॉर्म, ओके। तो देखो ये है स्ट्रक्चर इस कोर्स का, right. Savitribai Phule Pune University first year engineering 2024 pattern, right, 2024 pattern, नया पैटर्न अपन डिस्कस कर रहे हैं, कोई भी पुराना वाला चीज डिस्कस नहीं कर रहे हैं, सारे वीडियोस फ्रेश है, सारा teaching fresh according to new syllabus. इसमें क्या है बच्चों, कोर्स कोड क्या है, ये कोर्स कोड वगैरह छोड़ो, ईएससी क्या होता है, ये है इंजीनियरिंग साइंस कोर्स। तो मैकेनिक्स क्या है, basically this is an engineering science course. 11 12th में जो आप पढ़ रहे थे that was a basic science, basic science पढ़ते थे आप, प्योर साइंस, राइट। सिर्फ साइंस के फंडामेंटल्स, प्रिंसिपल्स, कॉन्सेप्ट्स अंडरस्टैंड करते थे हम लोग। अब इंजीनियरिंग क्या है, engineering is an applied science, application of pure science और बेसिक साइंस। बेसिक साइंस को जब अपन अप्लाई करते हैं कहां पर, रियल लाइफ प्रॉब्लम्स में या फिर जो भी इंडस्ट्रियल प्रॉब्लम्स है उसमें, तो हमें क्या है ये, this is engineering science course है, अप्लाइड साइंस कोर्स है। बस जो हमारा नॉलेज है अब तक का, आपके ब्रेन में जो स्टोर था, उसको हम अप्लाई करने वाले हैं to what, to real life solutions, right. तो इसमें पैटर्न क्या है बच्चों, थोड़ा सा अपन देखते हैं। फर्स्ट थिंग इज सीसीई, क्या है ये, comprehensive continuous evaluation, right, evaluation. तो सीसीई 30 मार्क्स का है। इसमें क्या होगा बच्चों, आपको टेस्ट्स होंगे। पहले क्या होता था, इसके पहले पैटर्न में जस्ट बोल रहा हूं मैं, प्रीवियस पैटर्न में इन सेम एग्जाम होता था 30 मार्क्स का, है ना, one single exam for 30 marks. इसमें क्या होंगे, आपके यूनिट टेस्ट होने वाले हैं, जैसे कि यूनिट 1 और 2 पे एक टेस्ट होगा, राइट, 12 मार्क्स का, यूनिट 1 और 2 पे। और फिर यूनिट 3 एंड 4 पे एक और टेस्ट होगा, 3 एंड 4 पे, वो भी रहेगा 12 मार्क्स का। और यूनिट 5 पे एक टेस्ट होगा 6 मार्क्स का, 6 मार्क्स का, राइट, 6 मार्क्स का, ओके। तो कितने हो गए टोटल, 30 मार्क्स, 30 मार्क्स, थर्टी मार्क्स के सीसी एग्जाम्स रहेंगे, वन सिंगल एग्जाम नहीं रहेगा आपका, ये कॉम्प्रिहेंसिव कंटिन्यूअस इवैल्यूएशन होता रहेगा हर दो चैप्टर के बाद टेस्ट। ये टेस्ट कौन लेने वाला है? आपका कॉलेज इंटरनली सेट करेगा, राइट? यूनिवर्सिटी से नहीं आएगा, आपका कॉलेज सेट करेगा, वही लोग एग्जाम पेपर सेट करेंगे, वही लोग चेक करेंगे, वही मार्क्स देंगे। तो थर्टी मार्क्स सीधे कॉलेज के हाथ में है, समझ में आया, राइट? थर्टी में आप थर्टी स्कोर कर सकते हो, ओके। और दूसरा क्या है, end semester, end semester exam seventy marks का है, सेवेंटी मार्क्स। ये एंड ऑफ द सेमेस्टर होगा, इसमें फिर आपका सारे यूनिट्स, फाइव यूनिट्स पे आपका एग्जाम होने वाला है। पहले कैसे होता था, इन सेम में दो सब्जेक्ट्स, पहले दो चैप्टर्स पे इन सेम होती थी और फिर remaining four chapters, total six chapters होते थे, रिमेनिंग फोर चैप्टर्स पे एंड सेम होता था। अब वो थोड़ा चेंज हो गया, राइट? अभी क्या होगा, सारे सब्जेक्ट्स पे टेस्ट भी होंगे, right? Internal test college conduct करेगा थर्टी मार्क्स के लिए, और फिर एंड सेम भी होगा सारे यूनिट्स पे, ओके? सेवेंटी मार्क्स, तो टोटल हंड्रेड मार्क्स का ये पेपर है, सब्जेक्ट है, और ट्वेंटी फाइव मार्क्स आपको टर्म वर्क में है। अगर क्रेडिट्स के बारे में देखा जाए तो this is a full credit, three credit course, तो two credits for theory, two credits for theory and one credit for practical. So in all this is a three credit course, three, okay, three credit course है, right? So let us move ahead. इस कोर्स की प्रीरिक्विजिट्स क्या है बच्चों, क्या आपको पता होना चाहिए जो ऑलरेडी आपको पता है, है ना? तो बहुत सिंपल है, बेसिक कैलकुलस। प्रीरिक्विजिट्स क्या है, बेसिक कैलकुलस, बहुत सिंपल कैलकुलस पता होना चाहिए जो हमें इधर कैलकुलेशन के लिए लगेगा। ट्रिग्नोमेट्री थोड़ा बहुत, साइन कॉस टैन या sine inverse cos inverse, right? इससे ज्यादा नहीं है, बहुत डीप में नहीं है, बहुत सिंपल सिंपल चीजें पता होनी चाहिए। ज्योमेट्रिकल एक्सप्रेशंस क्या होते हैं, सिमिलर एंगल्स क्या होते हैं, या फिर अपोजिट एंगल्स क्या होते हैं, एडजेसेंट एंगल्स क्या होते हैं, राइट? बहुत बेसिक चीजें चाहिए हमको। लॉज ऑफ motion physics में जो आपने पढ़े हैं, एलेवेंथ में पढ़े होंगे, आप सोचोगे सर एलेवेंथ में पढ़ा था अब तो याद नहीं है, क्या करेंगे सर, फिर से पढ़ना पड़ेगा एलेवेंथ। मुझे नहीं लगता फिर से पढ़ना पड़ेगा, हम लोग पढ़ते आ रहे हैं fifth six seventh eight nine tenth, same same चीजें है ना, थोड़ा सा ऐड करके, थोड़ा सा ऐड करके, थोड़ा सा ऐड करके। अब ये क्या है, एलेवेंथ ट्वेल्थ में थोड़ा सा ऐड करके, अपन अभी तक बेसिक साइंस पढ़ रहे थे, अभी हम अप्लाइड साइंस पढ़ रहे हैं, राइट? तो थोड़ा सा एडिशन है, ये तो बेसिक्स चाहिए हमको। तो मुझे नहीं लगता फिर से आपको जाना है, वहां पढ़ना है, या फिर से मैं आपको वो चीजें पढ़ाऊं, कोई जरूरी नहीं है, राइट। फिर मास का कॉन्सेप्ट, एक्सेलरेशन का concept and fundamental knowledge of engineering maths and physics. अभी वो साइमल्टेनियसली आप पढ़ने वाले हो, राइट। फर्स्ट सेम में Engineering Maths और फिजिक्स आप पढ़ने ही वाले हो साथ साथ, उसके साथ ही अपन मैकेनिक्स पढ़ने वाले हैं। तो ये बेसिक प्री रिक्विजिट्स है, राइट। बहुत बड़ी बात नहीं है, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही सिंपल है। मैं तो बोलूंगा मतलब ना थोड़ा सा डेल्टा एक्स इंक्रीमेंट है डिफिकल्टी लेवल में, राइट। जो आपको फंडामेंटल नॉलेज ऑलरेडी है उसको ही अप्लाई करना है। तो इस कोर्स के ऑब्जेक्टिव क्या है बच्चों, क्या ऑब्जेक्टिव रख के कोर्स डिजाइन किया है यूनिवर्सिटी वालों ने, है ना। यूनिवर्सिटी की एक कमेटी रहती है, उसमें प्रोफेसर्स रहते हैं जो ये सब्जेक्ट पढ़ा चुके हैं सालों से, दस दस बीस बीस साल। तो और बहुत सारे कॉलेजेस से रिप्रेजेंटेशन रहता है इस कमेटी में, सबके व्यूज मांगे जाते हैं, राइट। तो ये कमेटी ने ऑब्जेक्टिव्स क्या रखे हैं इस कोर्स को। Objective of this course is to make students to learn basics of learn basics basics of engineering mechanics concepts, right, and its application application to real world problems, real world problems, ये इंपॉर्टेंट, राइट। बहुत बेसिक लर्न करने हैं और इसको एप्लीकेशन देखने हैं रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम्स में। और दूसरा ऑब्जेक्टिव क्या है, solve problems involving forces, loads and moments. Force, load, moment, है ना। आपने जब पढ़ा था न्यूटन फिजिक्स या Newtonian physics, basically engineering mechanics is more of Newtonian physics, right. जो लॉज ऑफ motion है उनको लेके, या ग्रेविटेशनल लॉ जो है उसको लेके क्या क्या है उसके रिलेटेड कॉन्सेप्ट्स, फोर्स है, लोड सप्लाई करते हैं तो क्या जनरेट होता है, और मोमेंट्स, राइट। इनको लेके प्रॉब्लम्स सॉल्व करने हैं हमें। कुछ बहुत सिंपल सिंपल प्रॉब्लम्स है, बोला जाता है बहुत टफ रहते हैं, नहीं रहते हैं। सिंपल सिस्टम स्टडी करनी है, सिंपल प्रॉब्लम्स, ताकि हमें पता चले कि कॉम्प्लेक्स सिस्टम्स आगे जाके हम कैसे सीख सके, राइट। बस वही है, न्यूरॉन को कनेक्ट कॉन्सेप्ट, धीरे धीरे एक एक को दूसरे के साथ कनेक्ट करते चलेंगे, फिर आपके यूरेका मोमेंट्स आते रहेंगे, है ना। आपने देखा होगा कभी पता चलता है अरे ये ऐसे था क्या कॉन्सेप्ट, एकदम से पता चलता है। तो हर एक के अपने लाइफ में अपने खुद के यूरेका मोमेंट्स है, है कि नहीं? आपके है कुछ? पक्के होंगे, मुझे बताना जरूर, है ना। तो ये सब चीजें हैं धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप इंक्रीमेंटली हमें सिखाई जाती है। तो ये कोर्स सीखने के बाद क्या एक्सपेक्टेड है, ये जो कोर्स मेकिंग कमेटी रहती है उन्होंने क्या सोच के ये कोर्स बनाया है, वो चाहते हैं कि कोर्स आउटकम्स क्या आएंगे। ये चीज पढ़ने के बाद हमारे अगर हम ये कोर्स पढ़ते हैं Engineering Mechanics का, कोर्स आउटकम्स क्या होंगे, राइट? ये CO1, CO2 क्या है, कोर्स आउटकम्स हैं। तो ये क्या चाहते हैं कि बच्चे should understand basic concepts of force, moments, couples in two dimensional force system, right? Force, moments, couples in, ये इंपॉर्टेंट है, टू डायमेंशन फोर्स सिस्टम। तो अब force system could be two dimension, it could be three dimension, but since this is a starting level, शुरुआत है हमारी Engineering की, है ना, Engineering जर्नी की, तो हमें बहुत simple simple simplified system study करनी है, सिर्फ two dimension force systems, right? हम थ्री डायमेंशन फोर्स सिस्टम अभी कंसिडर नहीं करने वाले हैं। तो आप समझ रहे हैं ना कितना बेसिक स्टडी करना है हमें। फिर सेकंड क्या है, वो चाहते हैं कि student should be able to apply concept of free body diagram. अब ये हम आगे चल के डिटेल में देखेंगे कि फ्री बॉडी डायग्राम क्या होता है for static equilibrium in, again देखो two dimension, right? Static equilibrium two dimension में क्या रहता है, राइट? और फिर क्या है, student should be able to analyse practical example involving friction, friction and application of two force system, again two force system. तो फोर्स अप्लाई करेंगे, बॉडी मूव करेगी, मूवमेंट होगा तो फ्रिक्शन भी होगा, right? So we should be able to analyse, student should be able to analyse जब ये कोर्स अपन पढ़ेंगे। और student should be able to analyse rectilinear and curvilinear motions, rectilinear और कर्विलिनियर। इसमें नया क्या है बताओ, आपने पढ़ा है टाइप्स ऑफ motion में, या फिर हम फिर से पढ़ने वाले हैं चैप्टर 1 में ही टाइप्स ऑफ motion क्या है, राइट? तो रेक्टिलिनियर और कर्विलिनियर यही दो फोकस मोशंस हैं हमारे लिए पूरे मैकेनिक्स में। रेक्टिलिनियर motion है, कर्विलिनियर है, इन पे फोकस करेंगे तो उनको एनालाइज कर पाएँगे स्टूडेंट्स ये कोर्स सीखने के बाद। और लास्ट उनका ऑब्जेक्टिव क्या है, student should be apply, able to apply Newton's second law, Newton's second law, है ना। अब ऐसा कोई भी है क्या आपके इसमें जिसको न्यूटन सेकेंड लॉ पता नहीं है, F is equal to M A पता नहीं है, ऐसा कोई है क्या? मुझे नहीं लगता कोई भी होगा। हम्म, और अगर कोई होगा तो उसको हम पढ़ा देंगे, राइट? सो बी चिल्ड। तो लास्ट ऑब्जेक्टिव क्या है, student should be able to apply Newton second law, then work energy and impulse momentum principles for particles, right? Particles, not objects. हम पार्टिकल्स को अप्लाई करेंगे, ऑब्जेक्ट्स को बाद में करेंगे, पहले पार्टिकल्स को करते देखते, राइट? सिंपल सिंपल चीज है, ओके? तो ऐसा है हमारा कोर्स। अब सिलेबस डिटेल्स में क्या है बच्चों, यहाँ पे भी इजी कर दिया, बताऊं आपको। पहले 6 यूनिट थे, अब इन्होंने क्या कर दिया, छह की जगह पांच ही यूनिट कर दिए। आपको कितना सिंप्लीफाइड किया जा रहा है चीजें, राइट। धीरे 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 आपके न्यूरॉन्स कनेक्ट किए जा रहे हैं। पहले जो हमारे टाइम पे तो बहुत ज्यादा सिलेबस रहता था, ओके, बीस साल पहले बहुत ज्यादा सिलेबस, एक ही साथ सब कुछ, आपको बहुत वो टुकड़ों टुकड़ों में कट करके दिया जा रहा है। धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा खाए तो ज्यादा अच्छे से डाइजेशन होता है, राइट। तो आप लोगों का अंडरस्टैंडिंग, आप लोगों का एप्लीकेशन हम लोगों से बहुत बेटर होने वाला है, क्योंकि आप बहुत धीरे धीरे खा रहे हो, ठीक है। तो वेरी फर्स्ट यूनिट क्या है बच्चों, बहुत बेसिक्स है। क्या है first unit? Force systems and its resultants. Force systems, force क्या होता है, फोर्स सिस्टम्स क्या होते हैं, बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट्स क्या होते हैं, वो हम स्टडी करने वाले हैं, right. Fundamental types of motion देखने वाले हैं, फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स, फोर्स सिस्टम्स, फिर उस फोर्स को रिजॉल्व कैसे करेंगे, किसी भी डायरेक्शन में फोर्स है, हमको अगर उसको कैलकुलेशंस करने हैं तो हमको बस fix X and Y axis के दौरान लाने, रिजॉल्व कैसे करेंगे, फिर उसका रिजल्टेंट फोर्स कैसे आएगा, राइट। फिर सेंट्रोइड क्या होता है, और हर फिगर का या स्क्वायर हो सर्कल हो, सेंट्रोइड्स क्या होते हैं, ये कॉन्सेप्ट क्या है, वो कैसे एक्ट करता है, कैसे अप्लाई करता है, है ना, हर बॉडी के लिए। मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या है, ये हम फर्स्ट यूनिट में देखेंगे। तो समझ रहे हैं आप, सारी चीजें आपने सुनी हुई है, राइट। सिर्फ रिजोल्यूशन ऑफ फोर्सेस वगैरह थोड़ा बहुत आपने नहीं देखा होगा ज्यादा, but these are just incremental steps, है ना, थोड़ा सा आगे का knowledge. Most of the things you have already studied. तो ये कोर्स बिल्कुल भी नया नहीं है, इसका कोई भी टेंशन नहीं लेना है। हम बहुत अच्छे तरीके से इसको समझेंगे और बहुत अच्छी तरीके से इसको सॉल्व करके मार्क्स भी लाएंगे, ओके, क्लियर भी करेंगे। नेक्स्ट यूनिट टू क्या है, इक्विलिब्रियम। इक्विलिब्रियम पूरा स्टैटिक इक्विलिब्रियम जो भी चीज है ना बच्चों, ये सिर्फ और सिर्फ जैसे हमने देखा कि Engineering Mechanics क्या है, बेसिकली न्यूटोनियन मैकेनिक्स है, तीन लॉज पे डिपेंड है मैक्सिमम ये सारा सब्जेक्ट है ना। तो इक्विलिब्रियम क्या है, सिर्फ फर्स्ट लॉ जो है न्यूटन का उसके ऊपर डिपेंडेंट है, फर्स्ट लॉ पे बेसिक है, statics का बेसिक फॉर्म करता है, राइट। न्यूटन फर्स्ट लॉ जो है पूरे statics का, राइट, तो उसका बेसिक फॉर्म करता है। Engineering Mechanics दो चीजों में डिवाइड होता है, statics और dynamics, statics and dynamics. तो फर्स्ट लॉ statics का बेस फॉर्म करता है और dynamics का बेस फॉर्म करता है सेकेंड लॉ, राइट। तो इक्विलिब्रियम में हमें क्या देखना है, बहुत सिंपल चीज है, अगेन सिर्फ कॉन्सेप्ट अंडरस्टैंड करने हैं यहाँ पर भी, राइट। क्या क्या कॉन्सेप्ट्स है, फ्री बॉडी डायग्राम, जैसे हमने देखा था कि कैसे फ्री बॉडी डायग्राम ड्रॉ करना है किसी भी सिस्टम का। Equilibrium of coplanar forces, coplanar, फिर equilibrium of two forces, three forces, right.
Then equilibrium of concurrent, parallel and general force systems. ये फोर्स सिस्टम्स अपन ऊपर सीखने वाले हैं। कॉन्करेंट फोर्स सिस्टम क्या होती है, पैरेलल फोर्स सिस्टम क्या होती है, जनरल फोर्स सिस्टम क्या होती है, है ना। फिर टाइप ऑफ लोड क्या होते हैं, लोड किस किस टाइप के होते हैं, सपोर्ट किस टाइप के होते हैं, बीम्स किस टाइप के होते हैं और सपोर्ट पे रिएक्शन कैसे कैसे आती है, राइट। तो ये छोटी छोटी चीजें हम सीखने वाले हैं। ओके, कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी इसमें आने की जरूरत है। बहुत से लोग बोलते हैं कि सिर्फ और सिर्फ इसमें क्या है, एग्जाम्पल्स है, न्यूमेरिकल्स है, ऐसे नहीं है बच्चों। कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी जब तक आपकी नहीं होती है तब तक आपको न्यूमेरिकल सॉल्व भी नहीं होंगे, राइट। तो ऐसा नहीं है कि भाई ये पूरा कोर्स सब न्यूमेरिकल्स ही है, ये पूरा कोर्स अंडरस्टैंड करने का है, समझने का है, ताकि आप वो अंडरस्टैंडिंग रियल लाइफ प्रॉब्लम्स को अप्लाई कर पाए, right. It is not just about कि न्यूमेरिकल सॉल्व करो और मार्क्स लो, यहाँ तक ही सिर्फ ये कोर्स नहीं है, है ना। अगर आप ये अच्छे से समझ पाओगे तो चाहे आप किसी भी ब्रांच के हो, किसी भी ब्रांच के हो, आपको एक डिजाइन थिंकिंग का अप्रोच आने वाला है, राइट। और अगर आपने मैकेनिक्स को नेग्लेक्ट किया तो वो डिजाइन थिंकिंग वाला अप्रोच आने में आपको बहुत टाइम लगेगा, बहुत देर हो जाएगी, है ना। टुवर्ड्स द एंड ऑफ आपके इंजीनियरिंग आपको वो अप्रोच आएगा। तो क्यों ना हम जल्दी ले अपने कनेक्शंस थोड़े फास्ट करते हैं ना न्यूरॉन्स के, है ना, ठीक है। तो थर्ड यूनिट क्या है इसमें, फ्रिक्शन एंड प्रोसेस। तो फ्रिक्शन कब होगा, किसी बॉडी पे फोर्स अप्लाई किया, वो मूव करेगी, मूव करेगी तो स्लाइड अगर कर रही है, है ना, और अगेंस्ट किसी चीज के मूव करेगी या तो हवा में मूव करेगी, फ्रिक्शन आएगा कहीं ना कहीं, राइट। मूवमेंट है तो फ्रिक्शन होगा, तो वो हम स्टडी करेंगे, ओके। तो उसमें क्या है, स्लाइडिंग एंड मतलब फ्रिक्शन के type, sliding friction, rolling friction, फिर, अ, law of Coulomb friction, coefficient of friction, angle of repose क्या होता है, राइट। फ्रिक्शन आपने स्टडी करा है, एंगल ऑफ फ्रिक्शन क्या होता है, कोन फ्रिक्शन क्या होता है, फ्रिक्शन ऑन इंक्लाइंड प्लेन्स, अगर प्लेन इंक्लाइंड है वहाँ से कुछ चीज स्लाइड हो रही है वो देखने वाले हैं ना, ladder friction, belt friction, types है ये सारे, ओके। ट्रसेस, ट्रस, ट्रस, ये, ये चीज है ना, ये शायद आपने नहीं सुनी होगी कहीं पे। ट्रसेस क्या होते हैं, आपने, अ, टीन शेड्स देखे हैं, शेड्स, पतरे के शेड्स, है ना, उसके नीचे जो एंगल्स लगे रहते हैं सपोर्ट के लिए, परलीन्स बोलते हैं हम उसको जनरल लैंग्वेज में, परलीन्स, राइट। एक दूसरे को जोड़े हुए रहते हैं, अ, पाइप, स्टील के पाइप्स, राइट, उसको वेल्ड किया रहता है। Trusses, so trusses are kind of those members, है ना, स्ट्रक्चरल मेंबर्स है जो वेट लेते हैं अपने ऊपर, लोड लेते हैं किसी भी स्ट्रक्चर का, ट्रसेस, वो स्टडी करेंगे, उसमें कैसे फोर्स एक्ट करते हैं, तो उसका डिजाइन कैसे होना चाहिए, राइट। तो वो ट्रसेस हम यहाँ पे स्टडी करेंगे। Two force and multi force members, किसी किसी ट्रस मेंबर पे दो फोर्स एक्ट करते होंगे, किसी पे ज्यादा करते होंगे, right. Assumptions of analysis, analysis of truss, identification of zero force members. कई बार क्या होता है, जो अपन ये स्ट्रक्चर बनाते हैं फैब्रिकेटर्स, उसमें जीरो फोर्स मेंबर्स भी रहते हैं कई बार, है ना। उसका कोई फायदा ही नहीं होता वहाँ पे लगा के, या उसका क्या होता है, क्यों लगाए जाते हैं, ये सब अपन देखेंगे, है ना। और क्या है फिर method of joint and member of method of section. तो ट्रस को एनालाइज करने के लिए या ट्रस के प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए दो मेथड्स है, वो भी अपन डिटेल में देखेंगे। ये हो गया थर्ड चैप्टर, ओके। तो नेक्स्ट क्या है, दो चैप्टर अभी और है, बहुत ही सिंपल चीजें हैं, राइट। अभी काइनेमेटिक्स ऑफ पार्टिकल है एंड काइनेटिक्स ऑफ पार्टिकल है। आपको ऑलरेडी समझ में आ गया होगा क्या डिफरेंस होगा इसमें, राइट। तो काइनेमेटिक्स में हम क्या स्टडी करेंगे, motion स्टडी करेंगे पार्टिकल की। किसी भी ऑब्जेक्ट पे हमने देखा कि फोर्स अप्लाई हो गया तो it will try to move, unbalanced force. अगर बैलेंस्ड फोर्स है तो वो इक्विलिब्रियम में रहेगा, राइट, जो अपन स्टडी कर चुके हैं, स्टैटिक रहेगा। अनबैलेंस्ड फोर्स अगर किसी पार्टिकल पे है तो वो क्या करेगा बच्चों, मूव करने की कोशिश करेगा। तो मूव करेगा तो अपन उसकी motion स्टडी करने वाले हैं। मेनली दो मोशंस अपन स्टडी करने वाले हैं, रेक्टिलिनियर एंड कर्विलिनियर, है ना। रेक्टिलिनियर motion क्या होता है, उसके टाइप्स क्या है, वो कैसे कॉज होता है, और कर्विलिनियर, राइट। तो काइनेमेटिक्स में अपन motion स्टडी करेंगे बट उसका कॉज नहीं स्टडी करेंगे, किस फोर्स से वो motion कॉज हुआ है वो नहीं स्टडी करते, राइट। काइनेमेटिक्स में सिर्फ motion स्टडी करेंगे, क्या motion हो रहा है, कैसे हो रहा है, ओके। एंड काइनेटिक्स में हम क्या करेंगे, actually the cause behind that motion study होता है काइनेटिक्स में। Cause, what is the cause behind some motion, कौन सा फोर्स एक्ट कर रहा है, कौन सा फोर्स ये motion कॉज कर रहा है, वो काइनेटिक्स में होगा। तो यहाँ पे आपने अगर देखा होगा Newton second law of motion, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट। क्या है ये Newton second law of motion का इक्वेशन क्या आता है, F is equal to M A, हमें कहाँ से मिलता है, सेकेंड लॉ से, राइट। तो Newton second law of motion, equation of motion, Newton's law of gravitation also, है ना। तो वहाँ से हमें क्या मिलेगा, मास या वेट कैसे कैलकुलेट करते हैं, application of Newton's second law of motion to rectilinear and curvilinear, again same motions, rectilinear and curvilinear motions. Then conservative and non-conservative forces, कौन से forces conservative होते हैं, conserve हो जाता है force, कौन से forces है non conservative, conserve नहीं होता है वो, right. And work energy principle, then conservation of energy, impulse momentum principle and impact. बस खत्म, 5 यूनिट्स ओनली, राइट। पहले तो बेसिक्स स्टडी करेंगे, उसके बाद इक्विलिब्रियम, फ्रिक्शन, ट्रसेस एक मेंबर है, और kinematics of particles and kinetics of particles, right. इसमें पहले जो सिक्स, छह यूनिट थे बच्चों, अब पांच कर दिए, पहले छह थे। तो क्या किया इन्होंने, मतलब अगर हम पीछे जाके देखें तो इसके बाद एक और एक यूनिट था जहां पे ट्रसेस, बीम्स एंड केबल्स थे। तो उन्होंने क्या किया, बीम्स एंड केबल्स हटा दिए, बीम्स का थोड़ा पार्ट ऊपर लिया है बट एनालिसिस हटा दिया है बीम्स एंड केबल्स का, सिर्फ ट्रसेस रखे और उसको थर्ड यूनिट में डाल दिया, एक यूनिट खत्म, कम हो गया, राइट। तो कितना इजी किया है बताओ आपको, है ना। इतना सब कुछ इजी है, बहुत बहुत इजी है, और हम इसको इजी तरीके से ही देखने वाले हैं, राइट। रेफरेंस बुक्स, तो ये तो रेफरेंस ही बुक्स है, टेक्स्ट बुक आपको मिल जाएंगे बहुत सारी, बहुत सारे पब्लिकेशन है Engineering के लिए, राइट। तो वो आप तो देखते ही रहोगे, पढ़ते ही रहोगे। आपको जरूरत है ये टेक्स्ट बुक जो है reference books Beer and Johnson की, ये मैं यूज करूंगा आपको पढ़ाने के लिए, राइट। ये पढ़ के मैं आपको पढ़ाऊंगा तो आपको ये देखने की जरूरत नहीं है मेरे रेफरेंस के लिए, राइट। आपके रेफरेंस के लिए पूरा कोर्स है, पूरा कोर्स है, उसको आपको अच्छे से देखना है, समझना है और अच्छे मार्क्स के साथ Engineering Mechanics पास करना है, ओके, राइट। तो ये है पूरा कोर्स बच्चों, राइट। हम इसको बहुत अच्छी तरीके से सोच समझ के, अंडरस्टैंड करके, हमारे न्यूरॉन्स कनेक्ट करके समझने वाले हैं और I am sure you will get many more eureka moments. तो ये हर सब्जेक्ट को अप्लाई है बच्चों, हर सब्जेक्ट में अप्लाई है। आपको अगर ये बात ध्यान में आई होगी तो आप हर सब्जेक्ट में आपके यूरेका मोमेंट्स देख सकते हो, बट मैं गारंटी देता हूं कि मैकेनिक्स में मैं ऐसे बहुत सारे मोमेंट्स आपको दूंगा, right. So stay tuned and stay ready for finding your own eureka moments in engineering mechanics with Rahul sir, right. ठीक है, थैंक यू।